फ्रेंड्स, आज मैं छोटे छोटे प्याज की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और यकीन मानिए कि ये खाने में इतनी स्वादिष्ट है कि रेस्टोरेंट की पनीर की सब्ज़ी भी आपको इसके सामने फीकी लगेगी। तो आप कहीं मत जाइएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर 12 से 15 छोटे छोटे प्याज छील कर ले लिए हैं और अब इसे हम पीछे की साइड से यहाँ पर से इसे हम हल्का सा कट लगाएंगे। इस तरीके से प्लस के निशान में हमें हल्का सा कट लगाना है। कट को बहुत नीचे तक नहीं लगाना है, सिर्फ आधे प्याज तक ही हमें इसे लगाना है ताकि ये नीचे से अलग ना हो पाए। इस तरीके से सारे प्याज में जब कट लगा लेंगे उसके बाद हमने एक छोटा सा बोल ले लिया है और अब इस बोल में हम आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर ले रही हूँ और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और फिर मिक्स करके हाथों से एक एक चुटकी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, हम इन कट के बीच में इसे हम लगा देंगे। ऐसा करने से pyaj ki sabzi जो है हमारी अंदर से फीकी नहीं लगेगी। और अब सारे प्याज में नमक, मिर्च और हल्दी हमने लगा लिया है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है, इसमें मैं चार टेबल स्पून ऑयल डाल दे रही हूँ। और अब जब ऑयल हमारा मीडियम गर्म हो जाएगा तब हम इसमें जो प्याज मैंने कट करके रखा था उस सारे प्याज को जिधर से मैंने नमक और मिर्च लगाया था सबसे पहले इसे ऊपर की तरफ रखेंगे और इसे हम इसमें डालकर दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से जब प्याज हमारी फ्राई हो जाएगी यानी कि इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम इन सारी प्याज को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया है और अब इसमें एक तेज़पत्ता और इसके साथ ही साथ कुछ खड़े मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं, जैसे कि जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी वगैरह। और अब जैसे ही मसाले क्रैकल करने लगेंगे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बहुत बारीक बारीक कट किया हुआ था इसे डाल देंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये प्याज अब हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। इस स्टेज तक प्याज को भूनने से सब्जी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के पके हुए लाल टमाटर का यूज़ किया है।
इस
रेसिपी में आपको टमाटर का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा करना है, नहीं तो सब्जी बहुत मीठी हो जाएगी। और अब हम इसमें कुछ पिसे हुए मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैं एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा बड़ा चम्मच मैं यहाँ पर जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ। अभी इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर दे रहे हैं, नहीं तो नीचे से जो हमारी ब्राउन प्याज है वो बिल्कुल जल जाएगी। तो अब इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक डालने से प्याज और ये जो टमाटर और ये सारी चीज़ें हैं ये हमारी बहुत अच्छे से गल जाएंगी। और अब दो मिनट तक इसे हम खोलकर इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। और दो मिनट इसे पकाने के बाद इसे गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे। दो से तीन मिनट के बाद मैं कवर को हटा रही हूँ। इससे क्या होगा कि हमारे ये जो प्याज टमाटर हैं वो बहुत अच्छे से गल जाएंगे, यानी कि सॉफ्ट हो जाएंगे। इसे स्पैचुला से इस तरीके से मैश करते हुए हम एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर चलाएंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे से मैश हो जाएं। और इसके बाद मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप फेंटी हुई दही डाल रही हूँ। दही डालते समय गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रहेगी और उसके बाद इसे हम जल्दी जल्दी चलाएंगे, यानी कि इसे मिक्स करेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल ना रिलीज़ हो जाए। और अब दही डालने के बाद इसमें से ऑयल रिलीज़ हो चुका है, यानी कि ये मसाले जो है अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देते हैं। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून कसूरी मेथी लिया है हाथों में। इसे दोनों हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे और बाकी का जो मोटा पार्ट है उसे अलग कर देंगे। कसूरी मेथी डालकर इसे एक मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पर चलाएंगे और फिर एक मिनट तक इसे चलाने के बाद हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देते हैं। इस सब्जी में पानी बहुत थोड़ा पड़ेगा, यहाँ पर मैं वन फोर्थ से थोड़ा सा कम ही पानी डाल रही हूँ। और अब पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर कवर करके इसे पकने देंगे। लगभग तीन से चार मिनट मैंने ग्रेवी को पका लिया है और अब मैं कवर को हटा रही हूँ। ग्रेवी अब हमारी अच्छे से पक गई है, तो अब इसे एक बार से फिर से मिक्स करते हैं। और मिक्स करने के बाद जो प्याज हमने फ्राई करके रखी थी इस सारी प्याज को हम इसमें डाल देंगे। और प्याज के साथ ही मैं दो से तीन हरी मिर्च, जिसे कि मैंने बीच से स्लिट कर लिया है, इसे भी डाल देती हूँ। इसका टेस्ट इस तरीके के सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है। मीठी प्याज के साथ ये तीखी मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। तो अब इन सारी चीज़ों को एक बार हम मिक्स कर देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए कवर करके स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। और अब दो मिनट हो चुके हैं, मैं कवर को हटा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि सब्जी का कितना अच्छा टेक्सचर आया है। इसे हम आसानी से मिक्स करेंगे, इसे बहुत जल्दी जल्दी नहीं चलाएंगे, स्टर करेंगे, नहीं तो क्या होगा कि ये जो प्याज की कलियां हैं ये अलग होने लगेगी, इसीलिए इसे आहिस्ते आहिस्ते चलाना है। और अब सबसे लास्ट में मैं दूध की फ्रेश मलाई इसमें डाल रही हूँ। एक बड़ा चम्मच दूध की मलाई डाल देने से सब्जी का जो टेक्सचर है वो और अच्छा लगता है और टेस्ट इसका बहुत रिच हो जाता है। तो अब मलाई डालकर इसे हल्के हाथों से इसे हम मिक्स करेंगे ताकि ये प्याज हमारे टूटने ना पाएँ। एक मिनट तक हल्के हाथों से इसे मिक्स करने के बाद इसे हम कवर कर देंगे और फिर एक मिनट तक इसे कवर करके पकने देंगे।
मलाई डाल के एक से दो मिनट तक इसे मैंने कवर करके पका लिया है और आप देखिए ये हमारी सब्जी जो है बिल्कुल रेडी है। इसे एक बार मैं फिर से मिक्स कर देती हूँ और फिर मिक्स करने के बाद इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे और फिर इसको मिक्स करके गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे एक बार फिर से कवर कर देंगे और 10 मिनट के बाद इस सब्ज़ी को हम गर्मा गर्म परोसते हैं। ये जो सब्ज़ी है ये नान, पराठे या लच्छा पराठा किसी भी चीज़ के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है और आप यकीन मानिए ये इतनी टेस्टी है कि पनीर की सब्ज़ी भी आप रेस्टोरेंट की भूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.